दोस्तों, तोता आज पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे कॉमन पक्षी है, जिसे आज सबसे ज़्यादा पालतू बनाया जाता है। कई रिसर्च से पता चला है कि आज इस पृथ्वी पर जंगलों में मात्र पचास परसेंट तोते ही निवास करते हैं। बाकी के पचास परसेंट तोते आज लोगों के घरों में पालतू पक्षी के रूप में रहते हैं। वैसे आज इस पृथ्वी पर तोते की लगभग तीन सौ अंठानवे प्रजातियां पाई जाती है। मॉलिक्यूलर स्टडी से पता चला है कि तोते की उत्पत्ति आज से लगभग उनसठ मिलियन वर्ष पूर्व हुई थी, लेकिन लगभग बीस से पच्चीस मिलियन वर्ष पूर्व यह पूर्ण रूप से एक तोते के रूप में विकसित हो चुका था, जिसमें आज ग्यारह से चौदह ग्राम के होने वाले दुनिया के सबसे छोटे तोते बफ फेस्ड पिग्मी parrot से लेकर तीन से पाँच केजी तक होने वाले काकापो parrot शामिल है। दोस्तों, आज दुनिया में rainbow lorikeet, crimson rosella, blue fronted Amazon parrot, green winged macaw जैसे कई खूबसूरत तोते शामिल हैं, लेकिन इन सभी तोतों की तीन सौ अंठानवे प्रजातियों में मात्र नौ प्रजातियां ही घोंसले बनाती हैं। वहीं काकापो तोते जमीन पर ही रहते हैं, क्योंकि यह तोते की एकमात्र ऐसी प्रजाति है जो कि उड़ान भरने में सक्षम नहीं है। इसके अलावा सभी तोते पेड़ के कोटर, चट्टान के छेद, दीमक के घर जैसे स्थानों पर अपने कॉलोनी के साथ समूह में रहते हैं और प्रजनन करते हैं। दोस्तों, एक तोते के मिलन की प्रक्रिया की शुरुआत मेटिंग कॉल्स और मेटिंग डांस के साथ शुरू होती है, जिसमें नर आवाज़ निकालकर और डांस करके मादा को रिझाने की कोशिश करता है। जब मादा की सहमति मिल जाती है तब इन दोनों के मिलन की प्रक्रिया शुरू होती है। मिलन की यह प्रक्रिया समाप्त होने के बाद मादा के शरीर में अंडों का विकास शुरू हो जाता है और कुछ ही दिनों में मादा जब अंडे देने के लिए तैयार हो जाती है तब वह पेड़ के कोटर और घोंसले जैसे सुरक्षित स्थान पर दो से लेकर आठ तक अंडे देती है। अंडे देने के बाद माँ द्वारा अंडे की देखरेख की जाती है। अंडों को सेकर उसे गर्मी प्रदान किया जाता है, जिससे उसके अंदर चूजे विकसित हो सके। माँ द्वारा इसी प्रक्रिया को दोहराते हुए लगभग तीन से चार सप्ताह बाद इन अंडों से बच्चे बाहर निकलते हैं और अपने लाइफ साइकिल के दूसरे चरण यानी कि हैचलिंग स्टेज में चले जाते हैं। हैचलिंग स्टेज में इन बच्चों के आंख बंद और शरीर कमजोर होता है। यह अभी अपने पैरों पर खड़े होने में असमर्थ होते हैं। वहीं भोजन के रूप में इसे आसानी से पचने वाले चीज़ों को खिलाया जाता है। दोस्तों, तोता एक ऑमनिवोरस जीव होता है जो कि फल, बीज, सब्जियों से लेकर कीड़े मकोड़ों को अपने भोजन के रूप में ग्रहण करता है। अपने विभिन्न प्रजातियों के आधार पर हैचलिंग स्टेज में तीन से पाँच दिन रहने के बाद यह अपने लाइफ साइकिल के तीसरे चरण यानी कि नेस्टलिंग स्टेज में चले जाते हैं। नेस्टलिंग स्टेज में इनके आंख पूरी तरह खुल चुके होते हैं और अब यह अपने पैरों पर खड़े होने लगते हैं। दोस्तों, नेस्टलिंग स्टेज से ही तोते के शरीर पर फीदर्स का विकास होना शुरू होता है और नेस्टलिंग स्टेज में लगभग दस से चौदह दिनों तक रहने के बाद यह अपने लाइफ साइकिल के चौथे चरण यानी कि फ्लेजलिंग स्टेज में चले जाते हैं।
फ्लेजलिंग स्टेज एक तोते के जीवन चक्र का वह समय होता है जब इनके शरीर पर पहली बार पंख पूरी तरह से उग चुके होते हैं, जिसे आने में लगभग चार से लेकर पंद्रह सप्ताह का समय लग जाता है, जो कि इनके विभिन्न प्रजातियों के आधार पर भिन्न भिन्न होता है। फ्लेजलिंग स्टेज में एक तोता उड़ान भरना सीख रहा होता है, नए नए स्थानों का मुआयना करता है और जीवन जीने के विभिन्न तरीकों को सीख रहा होता है। हालांकि यह अब दिखने में एक वयस्क तोते के समान ही दिखाई देता है, लेकिन साइज में यह छोटा होता है और शरीर पर उगे नए फीदर से इसे आसानी से पहचाना जा सकता है। दोस्तों, भले ही फ्लेजलिंग स्टेज में यह उड़ान भरना सीख रहे होते हैं, लेकिन अभी भी यह भोजन के लिए अपने माता पिता पर ही निर्भर होते हैं और विकास के इस क्रम में धीरे धीरे यह अपने लाइफ के पांचवें चरण यानी कि विनलिंग स्टेज में चले जाते हैं। विनलिंग स्टेज में तोता पूरी तरह से खुद पर निर्भर हो चुका होता है। भोजन और गर्मी प्राप्त करने के लिए अब यह अपने माता पिता पर निर्भर नहीं होते हैं, बल्कि यह अब अपना खाना स्वयं ढूंढते हैं और भोजन के रूप में फल, बीज, सब्जी और अन्य कई तरह के चीजों को अपने भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। दोस्तों, विनलिंग स्टेज में दस से पच्चीस सप्ताह रहने के बाद यह अपने लाइफ साइकिल के छठे चरण यानी कि जुवेनाइल स्टेज में चले जाते हैं। जुवेनाइल स्टेज वह दौर होता है जब यह पूरी तरह एक वयस्क के समान ही दिखाई देते हैं। अब यह अपने समूह के साथ दूर दराज के इलाकों तक जाते हैं और नए नए तरीकों को सीखते सीखते बीतते वक्त के साथ यह वयस्क हो जाते हैं। एडल्ट स्टेज में तोते के शरीर मजबूत और गहरे रंग के हो जाते हैं। अब यह प्रजनन की प्रक्रिया में भाग ले सकते हैं। दोस्तों, तोता पूरे जीवन अपने कॉलोनी और अपने परिवार के साथ ही रहना पसंद करते हैं। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।